हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल electrical hub में। यहाँ पे देख सकते हैं ये एक ceiling fan है और इसमें जो प्रॉब्लम थी देख सकते हैं यहाँ पे जो इसकी सापट थी, जो हमारी दो नंबर बैरिंग होती है ऊपर साइड में, वो यहाँ पे कितनी कट चुकी है देख सकते हैं। ये ये पूरी कट चुकी है। और यहाँ पे ये सापट कटने से प्रॉब्लम क्या आती है कि फ़ैन मेरा एक साइड अटकता है। इससे रिलेटेड मैंने एक कंप्लीट वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा। वहाँ पे मैंने ceiling fan, फर्राटा, वॉल फैन, एग्जॉस्ट फैन सबके लिए मैंने कंप्लीट गाइड बनाया हुआ है, अगर आपका फ़ैन अटकता है तो। तो यहाँ पे देखते हैं सापट कटी हुई है और उसके जगह में मैंने ये रिप्लेस कर दी है और यहाँ पे ये नई लगा दी है। इसको रिप्लेस करने के लिए आपको जिस टूल की ज़रूरत पड़ेगी, काफ़ी अच्छा ये हैंडमेड टूल है। यहाँ पे देख सकते हैं ये जीआई का जो यूनियन होता है उसका एक पार्ट है और यहाँ पे हमारा पौन इंच का एक टुकड़ा है लोहे का। इसको हम इस तरीके से डालेंगे, जब हम निकालेंगे सापट को, यहाँ से हम मारेंगे हथौड़े के थ्रू, तो ये पूरा स्टेटर नीचे को चले जाएगा। यहाँ पे ये देख सकते हैं पूरा उतर जाएगा इसमें से। और जब आपको ये सापट फंसानी होगी तो इसी के जस्ट उल्टा रखना होता है इस तरीके से, और फिर से आप इसी को लेकर के ऊपर से मारेंगे तो ये अंदर को फंसने लगेगा। जब भी फंसाएं, यहाँ पे जो हम जिससे वायरिंग करते हैं इसका छेद का ध्यान रखें, कनेक्शन के साइड ही इसका छेद हो, ना कि इस तरफ रख लें। तो यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे मैंने इसको रिपेयर क्यों नहीं करवाया, क्योंकि यहाँ पे अगर फ़ैन हमारा ओके है और आप रिपेयर करवाते हैं तो वेल्डिंग वाला जब इसमें वेल्डिंग करेगा मसाला भरने के लिए, तो यहाँ पे काफ़ी हीट होती है, जिससे हमारा पेपर भी ख़राब हो सकता है, ये भी हमारे जल सकते हैं। इस कारण क्या कर रखा है मैंने यहाँ पे इसको वेल्डिंग नहीं कराया है, सीधे सापट ही बदल दी है। और इसका एक बेनिफिट और है, वेल्डिंग वाले जो इसमें मसाला भर के सीट बनाते हैं वो भी हमारे यहाँ साठ सत्तर रुपये लेते हैं। और जो ये सापट मुझे मिली है यहाँ पे देख सकते हैं, ये मुझे साठ रुपये में मिली हुई है। तो यानी इसको रिपेयर भी नहीं करवाना पड़ा और यहाँ पे नई सापट इसके जगह पे यहाँ पे लग चुकी है। देख सकते हैं इसकी सीट एकदम फिट है, यहाँ पे नया है। तो इसी तरीके से आपके भी फ़ैन में अगर बार बार सापट कट जा रही है, अगर आप बना रहे हैं फिर कट जा रही है, बना रहे हैं फिर कट जा रही है, तो उस केस में आप इस तरीके से फ़ैन की भी सापट को चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही।